है फ्रेंड्स, आप लोग स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल Eduhumsafar सफ़र सफलता की ओर। आज हम आप लोग लिए बिहार पुलिस की जो नई बहाली इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट की आई थी, जिसका एक अक्टूबर से एग्जाम होने का है, जो कि एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया, उसके लिए Rukmini prakashan द्वारा vol-2 Practice Set निकाला गया था। यह जो प्रैक्टिस सेट था बिहार पुलिस का जो नया पैटर्न जारी है, जो एक दसवीं कक्षा अथवा समकक्ष स्तर, उसी स्तर पर तैयार किया गया। इसमें कुल पच्चीस सेट था, जिसमें से हम चौदह सेट का Discussion करा चुके हैं। आज हम प्रैक्टिस सेट नंबर पंद्रह का Discussion कराने वाले हैं। एक Rukmini prakashan का वॉल्यूम वन आया था, जिसमें कुल तीस प्रैक्टिस सेट था, उसका भी Discussion कराए हुए हैं। और एक किरण पब्लिकेशन का आया था, उसमें बीस प्रैक्टिस सेट था। और एक एडुटेरिया का आया था, जिसमें दस प्रैक्टिस सेट था। चारों सेट का हम Discussion कराए हुए हैं। अगर अभी तक आप नहीं देखे हैं तो सबका अलग अलग प्लेलिस्ट बना दिया गया, आप वहां से देख सकते हैं। इससे क्वेश्चन आने की बहुत संभावना होगी, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन दिया गया हूबहू जैसा एग्जाम में पूछता है वैसा ही दिया गया। तो इस चारों सेट को आप जरूर बनाइएगा। आज हम सेट नंबर पंद्रह का Discussion कराने वाले हैं। अगर अभी तक आप चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो डालें उसके लिए Bell आइकन जरूर दबा लीजिएगा कि वीडियो जब डालें तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। और वीडियो को Like कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आइए शुरुआत करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, जो कि मैथ्स का क्वेश्चन दिया गया है। शुरू में जो मैथ्स का क्वेश्चन है इसको स्किप करेंगे, इसका अपना पीडीएफ में हम सॉल्यूशन और आंसर दोनों दे देंगे। पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ के ले सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं एक ही बार ग्यारह नंबर क्वेश्चन से, जो कि दिया गया है हिंदी का क्वेश्चन। तो देख लेते हैं इसका क्वेश्चन जो पहला दिया गया है हिंदी का, दिया गया कि हिंदी के मूल व्यंजनों की संख्या डैश होती है, जो कि खाली स्थान को भरें। यहाँ खाली स्थान भरना है, बताना है आपको कि हिंदी के मूल व्यंजनों की संख्या कितनी होती है। यह जो मूल व्यंजनों की संख्या जो होती है तैंतीस होती है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। दिया गया कि परिणामवाचक विशेषण से क्या बोध होता है, बताना है आपको कि परिणामवाचक विशेषण से बोध क्या होता है। यह जो बोध होता है क्रिया का नाप तौल होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं जो कि दिया गया कि निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा संदिग्ध भूतकाल का उदाहरण है। इसमें बताना है कि इसमें भूतकाल का उदाहरण कौन सा है। तो भूतकाल वह होता है जो बीता हुआ काल हो। तो इसमें जो दिया गया है, इसमें जो सेंटेंस हो जाएगा मैंने वही सामान रखा होगा, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। या मैंने वही सामान रखा होगा, होगा मतलब ये होगा कि रखे थे लेकिन अभी ये क्या हो गया, वो बीत गया है। तो वो जो बीता हुआ कल क्या होता है, तो भूतकाल कहा जाता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया प्रत्येक रस के भाव कैसे होते हैं, बताना आपको कि प्रत्येक रस के भाव कैसे होते हैं। तो यह जो होते हैं अस्थायी होते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि मनोविकार शब्द का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, बताना आपको कि मनोविकार जो शब्द दिया गया है उसका जो संधि विच्छेद क्या हो जाएगा। तो इसका संधि विच्छेद जो हो जाएगा मनः प्लस विकार हो जाएगा। यह किस में दिया गया तो बी में दिया गया। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि उठा चांदी का उज्जवल शंख, फूकता हूँ भैरव हुंकार, उपरोक्त पंक्ति किसकी है। तो यह जो पंक्ति है यह होगा दिनकर की। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया निम्नलिखित में से कौन सा अर्थालंकार नहीं है। इसमें बताना है कि कौन सा है जो अर्था अंकल अलंकार इसमें नहीं है। तो देख लेते हैं अर्था अलंकार होता क्या है। तो सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि अर्था अलंकार मूलतः दो प्रकार का होता है। कौन कौन से? तो पहला जो होता है शब्द अलंकार होता है तथा अर्थ अलंकार होता है। तो शब्द अलंकार जो होते हैं उसमें अनुप्रास आते हैं, यमक होते हैं, श्लेष होते हैं, जो कि यही अर्थ अलंकार जो होते हैं उसके प्रकार जो होते हैं उपमा होते हैं, रूपक होते हैं, उत्प्रेक्ष होते हैं और विभावन होते हैं, याद रखिएगा। तथा एक विरोधाभास होता है। तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा वह सी नंबर हो जाएगा। श्लेष जो होता है वह क्या होता है? तो श्लेष जो होता है शब्द अलंकार होता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी सी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं जो कि दिया गया है आनाकानी करना मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा। बताना आपको कि आनाकानी करना इसका सही क्या अर्थ हो जाएगा। तो इसका अर्थ हो जाता है टाल मटोल करना। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि माटी की मूर्तें किस लेखक की रचना है। बताना है आपको कि माटी की मूर्तें जो है वो किस लेखक की रचना है। यह जो है राम वृक्ष बेनीपुरी का है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया है, निंदक नियरे रखिए आंगन कुटी छवाए पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार बताएं। तो इसमें अलंकार जो हो जाएगा यह हो जाएगा विभावना। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं जो कि इंग्लिश से क्वेश्चन दिया गया, दिया गया which of the meaning nearly of the same है स्क्रीम। स्क्रीम का नियरली क्या होता है? तो स्क्रीम मतलब होता है चिल्लाना। तो इसका सैनो बताना है, तो यह जो जाएगा शॉर्ट हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। इसका अर्थ भी चिल्लाना होता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया which word means nearly the same as happy. Happy के नियरली क्या हो जाएगा? तो हैप्पी मतलब होता है खुश, तो इसका जो नियरली हो जाएगा संतुष्ट या खुश होता है कांस्टेंट मतलब कॉन्टेंट मतलब, तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं जो कि दिया है कंप्लीट यहाँ सेंटेंस करना है, appropriate option to complete the sentence करना है। तो दिया गया कि the man was working there dash are at home. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, वीप्स हो जाएगा। तथा अगला देख लेते हैं, इसमें भी वो फिलिंग द ब्लैंक्स भरना है, तो इसका फिलिंग द ब्लैंक्स जो हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। तथा अगला जो हो जाएगा पच्चीस नंबर, इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। इस सब का पीडीएफ जो है आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के ले सकते हैं। उसके लिए आप मेरे लिंक डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में दिया गया वहां से जुड़ के ले सकते हैं। अगला दिया गया रीअरेंज करना है सेंटेंस, तो इसका रीअरेंज जो करेंगे तो यह जो 26 का आंसर जो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। तथा अगला क्वेश्चन दिया गया 27 नंबर, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। याद रखिएगा इसका बी नंबर। तथा आगे दिया गया choose the appropriate word substitution भरना है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह सी नंबर हो जाएगा। तथा अगला क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि दिया गया उनतीस नंबर, इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। इंग्लिश और हिंदी का ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं करते हैं और जीके जीएस का ज़्यादा फुल एक्सप्लेनेशन के साथ करते हैं। तो देख लेते हैं दिया गया भारत का इतिहास गौरवशाली है, तो इसका अंग्रेजी अनुवाद करना है, तो इसका अंग्रेजी अनुवाद जो हो जाएगा यह हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, the history of the Indian is glorious. आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया है पृथ्वी से किसी आकाशगंगा की दूरी 10 के पावर 25 मीटर की कोटि की होती है, तो आकाशगंगा से पृथ्वी तक पहुंचने के लिए प्रकाश द्वारा लिया गया समय कितना हो जाएगा? तो प्रकाश द्वारा समय जो लिया गया हो जाएगा तीन गुने दस के पावर सोलह सेकेंड हो जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ देगी प्रकाश का गति क्या होता है, स्पीड ऑफ लाइट क्या होता है, तो यह जो होता है तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। याद रखिए, सॉरी मीटर पर सेकेंड होता है। याद रखिएगा क्या होता है, तो तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है। वही क्वेश्चन पूछ देगी प्रकाश क्या होता है, तो प्रकाश जो होता है विद्युत चुंबकीय तरंग होता है तथा प्रकाश निर्वात में भी गमन कर सकता है, लेकिन प्रकाश तरंग और कण दोनों की भांति व्यवहार करता है। याद रखिएगा प्रकाश जो होता है वो तरंग और कण दोनों के भांति व्यवहार करता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया कि निम्न में से कौन से कथन सही नहीं है। इसमें बताना है कौन सा कथन सही नहीं है, तो देख लेते हैं इसमें जो सही नहीं है सब, इसका आंसर जो हो जाएगा सी नंबर। सी नंबर जो है उसके गलत दिया गया, बाकी जो है सही दिया गया है। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर ऊष्मा के संचरण के लिए माध्यम आवश्यकता होती है। तो माध्यम जो आवश्यकता होती है वह चालन की आवश्यकता होती है और संवहन की आवश्यकता होती है। तो ए और बी दोनों हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। लेकिन विकिरण की आवश्यकता नहीं होती है। विकिरण के लिए कोई माध्यम आवश्यकता नहीं होती है। जैसे निर्वात में सूर्य से आने वाले विकिरण हम तक पहुंचती है, वह विकिरण के द्वारा ही पहुंचती है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कोई द्रव ठोस पृष्ठ को गीला नहीं करता है यदि स्पर्श कोण बने, तो यह जो स्पर्श कोण जो बनेगा वह हो जाएगा नब्बे डिग्री से बड़ा हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। द्रव और ठोस के संपर्क बिंदु जब द्रव के तल और ठोस के तल पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के मध्य द्रव के अंदर बना कोण द्रव ठोस युग्म के लिए स्पर्श कोण कहलाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि अस्थायी अस्यान असंपिंड्य के लिए बर्नौली के समीकरण व्यक्त करता है। तो यह जो व्यक्त करता है यह हो जाएगा ऊर्जा संरक्षण को व्यक्त करता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि न्यूमेरिकल दिया गया, दिया गया कि एक किलोग्राम द्रव्यमान और तीन सेंटीमीटर त्रिज्या के किसी ठोस गोले को उसके केंद्र से जाती हुई अक्ष से परितः पचास रेडियन पर सेकेंड से कोणीय वेग में घुमाया जाता है तो घूर्णन की गति ऊर्जा क्या हो जाएगी? तो घूर्णन की गति ऊर्जा जो हो जाएगी नौ के बटा नौ बटा बीस जूल हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि एम के एस पद्धति में जी का मान क्या होता है, तो इसमें जी का मान जो होता है वो नौ पॉइंट आठ मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि एक समतल कांच के गुटके को विभिन्न रंगों के अक्षरों के ऊपर रखा जाता है तो वह अक्षर जो न्यूनतम उठा हुआ प्रतीत होता है क्या कहलाता है? तो यह जो कहलाता है यह लाल रंग होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। लाल आभासी गहराई कैसे निकाला जाता है? तो आभासी गहराई निकालने के लिए वास्तविक गहराई बटा में अपवर्तनांक होता है, जो कि लाल रंग का आभासी गहराई सबसे अधिक होता है, इसलिए यह सबसे कम उठा प्रतीत होता है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा।
आगे देख लेते हैं, दिया गया है कि लोहे के पतले टुकड़े को तीव्र विद्युत धारा बहती हुई परिनालिका में रखने पर चुंबकीय दिशा में घूम जाता है। तो यह जो घूम जाता है इसका मुख्य कारण जो होता है सभी डोमेन के सभी परमाणु में, इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। लोहा जो होता है, लोहा चुंबकीय पदार्थ होता है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होता है, जो कि लोहा में चुंबकत्व का मुख्य कारण डोमेन होता है। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया कि जब प्रकाश तरंगे हवा से कांच में प्रवेश करती है तो प्रभावित चर होता है। तो यह जो प्रभावित चर जो हो जाए यह तरंग दैर्ध्य और वेग होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। तरंग दैर्ध्य बढ़ने के साथ अपवर्तनांक का मान कम हो जाता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि समूह 16 के तत्व में रेडियो सक्रिय होते हैं। तो समूह 16 तत्व जो होता है उसमें रेडियो सक्रिय जो तत्व होते हैं वह हो जाएंगे पोलोनियम हो जाएंगे। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से किस तत्व का घनत्व सबसे अधिक होता है। बताना है आपको कि इसमें जो दिया गया है कौन सा तत्व है जिसका सबसे अधिक घनत्व होता है। यह जो हो जाएगा ओ एस हो जाएगा, ओस्मियम हो जाएगा। इसका जो आंसर जाएगा डी नंबर हो जाएगा। ओस्मियम का घनत्व कितना होता है तो इसका जो होता है 22.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि प्राकृतिक गैस में होता है। बताना आपको कि प्राकृतिक गैस में क्या होता है। तो प्राकृतिक गैस में जो होता है 80% मीथेन होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। प्राकृतिक gas methane, ethane, propane, butane का मिश्रण होता है। वही मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है तो मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर होता है, जो कि यही क्वेश्चन पूछ दे कि C N G, P N G और बायोगैस में मुख्य घटक क्या होता है तो इसका मुख्य घटक मीथेन ही होता है तथा एल पी जी जो होता है उसमें नॉर्मल ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन का मिश्रण होता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि हैबर विधि द्वारा अमोनिया का निर्माण में उपयुक्त अवस्थाएं होती हैं। तो यह जो उपयुक्त अवस्थाएं जो होती हैं अधिक दाब और अधिक ताप होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तत्व का आयनिक विभव सबसे कम है। बताना है आपको कि इसमें सबसे कम आयनिक विभव किसका है। तो सबसे कम जो इसमें हो जाएगा यह हो जाएगा सी नंबर, एफ आर का हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा D number, sorry C number हो जाएगा। वही ए एच ई जो है उसका आयनिक विभव सबसे अधिक होता है। क्वेश्चन पूछ देगा कि सबसे अधिक किसका होता है तो एच ई जो होता है उसका सबसे अधिक होता है। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया यदि किसी गैस का नियत द्रव्यमान का आयतन स्थिर ताप आधा कर दिया जाए तो उसका दाब कितना हो जाएगा। तो इसका दाब जो हो जाएगा दो गुना हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यह कैसे हो जाएगा तो P is directly proportional to one by V होता है, जो कि यही ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल जब हटता है तो टी जो होता है वह नियत हो जाता है। तो इसके जब सॉल्व करने पे क्या हो जाएगा तो यह जो हो जाएगा बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया कि नीचे दी गई इकाइयों में से कौन सी इकाई दाब की है। बताना है आपको कि नीचे दी गई इकाइयों में से कौन सी इकाई जो है दाब की होती है। तो यह जो दाब की इकाई जो होती है ये सभी हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। टॉर भी होता है, बार भी होता है और मानक वातावरणीय दाब भी होता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया है कि उच्चतम ध्रुवीय सह संयोजक बंध निम्नलिखित में उपस्थित होता है। तो यह जो उपस्थित होता है यह हो जाएगा एच एफ में होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि आणविक बीमाओं से कोलाइडी कणों का पृथक्करण कहलाता है। तो यह जो कहलाता है यह डायलिसिस कहलाता है। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि अल्ट्रा फिल्ट्रेशन विधि द्वारा कोलाइडी विलयन का पृथक्करण किया जाता है। क्वेश्चन पूछ सकता है कि कोलाइडी विलयन का पृथक्करण किसके द्वारा किया जाता है, तो यह जो किया जाता है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन विधि द्वारा किया जाता है। अगला देख लेते हैं जो कि दिया गया क्लोरोफिल को जलाने पर कौन सा तत्व प्राप्त होता है। बताना है आपको कि अगर क्लोरोफिल जलता है तो उससे कौन सा तत्व प्राप्त होता है, तो यह जो प्राप्त होता है मैग्नीशियम होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यही मैग्नीशियम जो होता है, मैग्नीशियम आयन क्लोरोफिल के मध्य में पाया जाता है और वही क्लोरोफिल एक मैग्नीशियम पेराफायरिन कंपाउंड है, याद रखिएगा। तथा होमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है, तो होमोग्लोबिन में जो पाया जाता है वो आयरन पाया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया शरीर की सबसे बड़ी कोशिकाएं कौन सी है। बताना आपको कि शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है, तो यह जो होता है तंत्रिका कोशिकाएं होती हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि श्वसन भागफल एक एक से कम नहीं होता है। बताना आपको कि श्वसन भागफल एक से कम नहीं होता है किसका, यह जो एक से कम जो नहीं होता है वो कार्बोहाइड्रेट्स का, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। कार्बोहाइड्रेट्स का श्वसन भागफल एक होता है। वही क्वेश्चन पूछ दे कि प्रोटीन का श्वसन भागफल कितना होता है, तो प्रोटीन का जो होता है जीरो पॉइंट आठ होता है। वही क्वेश्चन पूछ दे कि वसाओं का श्वसन कितना होता है, तो वसाओं में जो होता है श्वसन भागफल जीरो पॉइंट सात होता है। वही क्वेश्चन पूछ दे कि सामान्य भोजन में कितना होता है, तो सामान्य भोजन में श्वसन भागफल जो होता है जीरो पॉइंट आठ पाँच होता है। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया कि माँ के शरीर के अंदर बच्चे के विकास मनुष्यों के मामले में लगभग डैश महीने लगते हैं, तो यह जो महीना जो लगता है वो लगभग नौ महीने लगते हैं। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। किंतु अपवादित परिस्थितियों में यह समय अधिक घट या बढ़ सकता है। अधिकांश जंतु जो होते हैं एक लिंगी होते हैं, इस वजह से उसमें अलग अलग होता है। तो याद रखिएगा बच्चे के विकास की जो अवधि होती है कितना होता है, तो दो सौ तिरपन से दो सौ छियासठ दिन होता है। वही चूहा का कितना होता है, तो चूहा का केवल इक्कीस दिन होता है। वही बकरी का जो होता है, बकरी का एक सौ इक्यावन दिन होता है तथा वही हाथी का छः सौ चौबीस दिन का होता है। याद रखिएगा ये सब क्वेश्चन पूछा गया है। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि पहला प्रकाश संश्लेषण ऑक्सीजन उत्पन्न करने वाला जीव पृथ्वी पर प्रकट हुआ था, तो यह जो प्रकट हुआ था यह साइनोबैक्टीरिया हुआ था। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। साइनोबैक्टीरिया जो है इसे और किस नाम से जाना जाता है, तो इसे ब्लू और ग्रीन अलगी कहा जाता है, या इसी को हिंदी में नील हरित शैवाल कहा जाता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि मानव कान के किस भाग में प्राप्त ध्वनि के अनुसार कंपन होता है। बताना आपको कि मानव के कान के किस भाग में प्राप्त ध्वनि के अनुसार कंपन होता है, तो यह जो कंपन जो होता है वह कर्णपटही झिल्ली में होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
आगे देख लेते हैं, दिया गया निम्न में से कौन से सरल अस्थायी ऊतक नहीं है। इसमें बताना है कि सरल अस्थायी ऊतक इनमें से कौन सा नहीं है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा नहीं है। तो सबसे पहले दिया गया जीव ऊतक, अगला दिया गया जाइलम। जाइलम जो है नहीं है, इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। जाइलम क्या होता है? तो जाइलम एक जटिल अस्थायी ऊतक होता है, जो कि यह एक संवहन ऊतक है जो संवहन बंडल के अंदर पाया जाता है तथा यह ऊतक पौधों में जल के संवहन का कार्य करता है। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि लोसुंग त्यौहार कहाँ लोकप्रिय है। बताना है आपको कि लोसुंग त्यौहार जो होता है वो कहाँ लोकप्रिय है। तो यह जो लोकप्रिय जो होता है सिक्किम में, इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि शराबबंदी लागू करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा था। बताना है आपको कि शराबबंदी लागू करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा था। तो यह जो था गुजरात था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। गुजरात कब यह लागू किया था? तो यह जो लागू किया था 1960 में लागू किया था। वही दूसरा राज्य कौन सा था? तो दूसरा राज्य 2014 में केरल राज्य शराबबंदी घोषित किया था तथा तीसरा राज्य जो है बिहार घोषित किया था 1 अप्रैल 2016 को, जो कि किसी भी राज्य में नीति निर्देशक तत्व के अनुसार अनुच्छेद सैंतालीस के तहत शराबबंदी लागू किया जा सकता है। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देगा कि बिहार में जो शराबबंदी लागू है वह किसके तहत लागू है? तो अनुच्छेद सैंतालीस के तहत, जो कि उस राज्य के नीति निर्देशक तत्व के तहत यह आता है। आगे देख लेते हैं जो कि दिया निम्नलिखित युग्मों में से कौन एक सुमेलित नहीं है। इसमें बताना है कि कौन सा गलत दिया गया है। तो देख लेते हैं इसमें कौन सा गलत दिया गया है। तो पहला दिया गया ओपिको आंदोलन पी हेंगड़े, जो कि सही है। अगला दिया चिपको आंदोलन एफ एस बहुगुणा, ये भी सही है। अगला दिया नर्मदा बचाओ आंदोलन मेधा पाटेकर, ये भी सही है। तथा अगला दिया गया शांत घाटी आंदोलन बाबा आमटे, जो कि बाबा आमटे इससे नहीं थे, इसका जो थे सुगाथा कुमारी इसके नेतृत्व करता थी। तो इसका जो गलत ही बताना था, तो इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया गरीबों का कथकली किस नृत्य को कहा जाता है। बताना आपको गरीबों का कथकली किस नृत्य को कहा जाता है। तो यह जो कहा जाता है ओटन तलु को कहा जाता है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। यह किसने कहा था? तो यह जो कहे थे यह जवाहरलाल नेहरू ने इसे कहे थे। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि ऑरेंज क्रांति निम्नलिखित में से किस एक देश से संबंध है। बताना है आपको कि ऑरेंज क्रांति जो है वह किस देश से संबंधित है। तो यह जो संबंधित है वह यूक्रेन से संबंधित है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। नवंबर 2004 से जनवरी 2005 में यूक्रेन लोगों द्वारा लोकतंत्र की स्थापना हेतु नारंगी क्रांति की शुरू की गई थी। उसी को क्या कहा जाता है? तो अंग्रेजी में ऑरेंज क्रांति कहा जाता है। यही क्वेश्चन पूछ दे कि लोटस क्रांति कहाँ की है? तो लोटस क्रांति जो था मिस्र में था।
आगे देख लेते हैं, दिया गया कि नॉट्रे डेम कैथेड्रल कहाँ है? तो यह जो स्थित है यह स्थित है पेरिस में। इसका जो आंसर जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया सती प्रथा को निरुत्साहित करने वाला मुगल सम्राट कौन था? बताना आपको कि सती प्रथा को निरुत्साहित किसने किया था? तो यह जो किए थे अकबर ने किए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। वही सती प्रथा को शिवाजी ने भी रोकने का प्रयास किया तथा सती प्रथा पर रोक सर्वप्रथम राजा राम मोहन राय के प्रयास से अठारह सौ उनतीस ईस्वी में विलियम बेंटिक ने लगाया था, जो कि एरन अभिलेख में सती प्रथा का प्रथम अभिलेखीय प्रमाण मिलता है। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसे इतिहासकारों ने विरोधाभासों का मिश्रण बताया है? तो यह जो विरोधाभासों का मिश्रण जो बताया है मुगल मोहम्मद बिन तुगलक को बताया है। इसका जो आंसर जगह डी नंबर जगह, जो कि मोहम्मद बिन तुगलक जो थे तेरह सौ पच्चीस से तेरह सौ इक्यावन तक दिल्ली सल्तनत के सभी सुल्तानों में से सबसे विद्वान शासक थे। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया है भारत में प्रथम स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाई थी? तो भारत में प्रथम स्वर्ण मुद्राएं जो चलाई थी यूनानियों ने। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यही क्वेश्चन पूछ दे कि भारत में सबसे शुद्ध सोने का सिक्का किसने चलाया था? तो यह जो चलाए थे कुषाणों ने चलाए थे। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि न्यू अमरावती स्टेशन किस रेलवे जोन का तीसरा पिंक स्टेशन बना है? बताना है आपको कि न्यू अमरावती स्टेशन जो है पिंक स्टेशन बनने वाला तीसरा स्टेशन कौन सा रेलवे जोन में आता है? तो यह जो आता है यह मध्य रेलवे में आता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। यह पिंक क्या होता है? तो पिंक रेलवे स्टेशन का मतलब, पिंक स्टेशन का मतलब यह हुआ ऐसा रेलवे स्टेशन जो पूर्णतः महिला कर्मचारियों द्वारा प्रबंधित किया जाता है उसे पिंक स्टेशन कहा जाता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि दीन इलाही एक नया धर्म निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो यह जो शुरू किया गया है यह अकबर द्वारा शुरू किया गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। यह कब शुरू किए थे? तो यह जो शुरू किए थे पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में किए थे, जो कि दीन इलाही धर्म को केवल एक हिंदू मानने वाले कौन थे? तो यह जो थे बीरबल थे, जो कि बीरबल का मूल नाम क्या था? बीरबल का मूल नाम महेश दास था। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि भारतीय वन सेवा की स्थापना कब किया गया था? तो भारतीय वन सेवा की स्थापना जो किया गया था यह उन्नीस सौ छाछठ में किया गया था। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, धरती आबा किसे कहा जाता है? तो धरती आबा जो कहा जाता है यह बिरसा मुंडा को कहा जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। बिरसा मुंडा का जन्म जो था पंद्रह नवंबर अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुआ था, जो कि बिरसा मुंडा वैष्णव संत अंत्योदय पांडे से प्रभावित थे। अगला देख लेते हैं जो कि दिया गया किस पेड़ से हम कुनैन प्राप्त करते हैं। बताना आपको कि कौन सा पेड़ है जहां से कुनैन प्राप्त किया जाता है। तो यह जो प्राप्त किया जाता है यह सिनकोना पेड़ से प्राप्त किया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना था? बताना आपको कि भारत की जनसंख्या 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना था। तो यह जो जनसंख्या घनत्व था तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा।
आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया भारत का देशांतरीय विस्तार कितना है, बताना आपको कि भारत में देशांतरीय विस्तार कितना है। तो यह जो देशांतरीय विस्तार जो है अठहत्तर डिग्री सात मिनट ईस्ट से लेके संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट ईस्ट तक है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है, बताना आपको कि बिहू जो है वो किस लोक नृत्य किस राज्य का है। यह जो लोक नृत्य जो है वो असम का है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, जो कि यह तीन बार मनाया जाता है। कब कब? तो ये तीन बार जो मनाया जाता है अलग अलग नामों से जाना जाता है। एक भोगाली बिहू होता है, एक बोहांग बिहू होता है तथा एक रोंगाली बिहू होता है। तीनों असम में मनाया जाता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि भारत का प्रथम उर्वरक संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया था या कहाँ लगाया गया था। तो यह जो लगाया गया था यह सिंदरी में लगाया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि राज्यपाल की नियुक्ति कितने वर्ष के लिए की जाती है। तो राज्यपाल की जो नियुक्ति की जाती है सामान्यतः पाँच वर्ष के लिए किया जाता है, लेकिन ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत बने रहते हैं। राष्ट्रपति जब चाहे इनसे पद से हटा सकते हैं या दूसरे राज्य में इनका स्थानांतरण कर सकते हैं। अगला देख लेते हैं जो कि दिया गया दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण संविधान के किस अनुसूची में दिया गया है। तो यह जो दिया गया है यह अनुसूची दसवीं में दिया गया है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा, जो कि बावनवा संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी द्वारा संविधान में दसवां अनुसूची जोड़ा गया था। अगला देख लेते हैं, दिया गया बिहार विधानसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है। बताना आपको कि बिहार विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है। तो यह जो है पचहत्तर है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया कि राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था। बताना आपको कि राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन कब किया गया था। तो यह जो गठन किया गया था वो उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के उद्देश्य से भारतीय संविधान में कौन से संशोधन किया गया था। बताना आपको कि लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के उद्देश्य से भारतीय संविधान में कौन सा संशोधन किया गया था। तो यह जो संशोधन किया गया था तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। तिहत्तरवां और चौहत्तरवां जो हुआ था तो चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में न्याय नगर पालिकाओं से संबंधित किया गया था। वही तिहत्तरवां संवैधानिक जो था उन्नीस सौ बानवे में ही संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि भारत में सहकारिता का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था। बताना आपको कि भारत में सहकारिता प्रारंभ कब किया गया था। तो यह जो प्रारंभ किया गया था उन्नीस सौ चार में किया गया था। इसका जो आंसर जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, दिया गया कि विश्व जनसंख्या दिवस 2023 का थीम क्या है। बताना आपको कि विश्व जनसंख्या दिवस जो कब मनाया जाता है। तो विश्व जनसंख्या दिवस प्रतिवर्ष 11 जुलाई को मनाया जाता है। तो उसका 2023 का थीम क्या था। तो 2023 का जो थीम था लैंगिक समानता की शक्ति को उजागर करना है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया गया राज्यपाल को पद का शपथ कौन दिलाता है। बताना आपको कि राज्यपाल को पद का शपथ कौन दिलाता है। तो यह जो शपथ जो दिलाते हैं वह हो जाएंगे राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि यह किस अनुच्छेद में चर्चा किया गया, तो यह जो चर्चा किया गया अनुच्छेद एक पाँच नौ में, एक सौ उनसठ में इसकी चर्चा किया गया है। वही क्वेश्चन पूछ दे कि एक सौ पचपन में क्या चर्चा किया गया, तो एक सौ पचपन में जो है इसके अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति किया जाता है। अगला देख लेते हैं, दिया गया है कि कोंकण रेलवे किस पर्वत श्रेणी से होकर गुजरता है। बताना आपको कि कोंकण रेलवे जो है वह किस पर्वत श्रेणी से होकर गुजरता है, तो यह जो गुजरता है वह वेस्टर्न घाट से गुजरता है, वेस्टर्न घाट हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, जो कि इसकी लंबाई कितनी है, तो इसकी लंबाई जो है सात सौ साठ किलोमीटर लंबा रेल मार्ग है, जो कि यह रेल मार्ग रोहा से मंगलौर तक जाता है, जो कि यह चार राज्यों से गुजरा है, जो कि गोवा, महाराष्ट्र, कर्नाटक और केरल के बीच यह लिंक प्रदान करता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है। इसमें बताना है कि कौन सा सही दिया गया, तो देख लेते हैं कौन सा सही दिया गया। तो यहाँ पहला दिया गया एलोरा, एलोरा शक दिया गया है जो कि गलत है। एलोरा का संबंध जो है राष्ट्रकूट वंश से था। वही अगला दिया गया महाबलीपुरम, महाबलीपुरम जो है यहाँ राष्ट्रकूट दिया गया जो कि यह गलत है। महाबलीपुरम जो था इसका संबंध पल्लव वंश से था। तथा अगला दिया गया मीनाक्षी मंदिर, मीनाक्षी मंदिर दिया गया पल्लव, जो कि ये भी गलत दिया गया। मीनाक्षी मंदिर जो है यह पांड्य वंश से था। तथा अगला दिया गया खजुराहो, जो कि चंदेल वंश, तो चंदेल वंश जो था ये खजुराहो से संबंध है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। तो इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। तथा अगला देख लेते हैं, भारतीय तिरंगे की पहली बार जवाहरलाल नेहरू ने कहां पर ध्वजारोहण किया था? तो यह जो किए थे उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में रावी के तट पर किए थे। इसका जो आंसर जाएगा बी नंबर हो जाएगा। कांग्रेस के इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में अधिवेशन लाहौर में हुआ था, जहां पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसकी अध्यक्षता किए थे और लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था। यही कारण है कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बनकर तैयार होने के बाद भी 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि भारत और चीन के बीच सीमा रेखा कहलाती है। बताना आपको भारत और चीन के बीच जो सीमा रेखा है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो यह जो जाना जाता है मैकमोहन रेखा के नाम से जाना जाता है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, जो कि 1914 में भारत और चीन के बीच मैकमोहन रेखा का निर्धारण किया गया था। आगे देख लेते हैं, जो कि दिया गया यूनेस्को के विश्व पुस्तक दिवस 2023 का थीम क्या था?
तो यूनेस्को के विश्व पुस्तक दिवस 2023 का जो थीम था यह था इंडिग्यूअस लैंग्वेज। इसका जो आंसर जगह बी नंबर जगह, जो कि प्रतिवर्ष 23 अप्रैल को विश्व पुस्तक या कॉपीराइट दिवस मनाया जाता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने मोबाइल दोस्त ऐप लॉन्च किया है। तो मोबाइल दोस्त ऐप जो लॉन्च किया है यह जम्मू कश्मीर ने किया है। इसका जो आंसर जगह बी नंबर जगह, जो कि इस ऐप की मदद से जम्मू कश्मीर में नागरिकों केंद्रित सेवाओं और मोबाइल आधारित डिलीवरी का कार्य किया जाएगा। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, किस देश में पुरातत्वविदों ने 4000 साल पुराने अभ्यारण्य का पता लगाया है। तो यह जो अभ्यारण्य का पता जो लगाए थे यह नीदरलैंड में लगाए थे। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया जोगिंदर वार मेमोरियल कहाँ स्थापित किया जा रहा है। तो यह जो स्थापित किया जा रहा है यह अरुणाचल प्रदेश में स्थापित किया जा रहा है। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, भारतवर्ष में बहुसंख्य प्रजाति पाई जाती है। बताना आपको कि भारतवर्ष में बहुसंख्य प्रजाति कौन सी पाई जाती है। बहुत संख्या में जो प्रजाति पाई जाती है भारत में वह है गोंड है। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, जो कि दिया गया कोलकाता और आगरा के बीच टेलीग्राफ लाइन की शुरुआत कब किया गया था। तो बताना है आपको कि कोलकाता और आगरा के बीच टेलीग्राफ लाइन की शुरुआत कब किया गया था। तो यह जो शुरुआत किया गया था वो अठारह सौ तिरपन में किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। यह लॉर्ड डलहौजी को भारत में रेल, डाक और तार के जनक कहा जाता है, जो कि 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को मुंबई से ठाणे के बीच में 34 किलोमीटर भारत में पहली बार रेलगाड़ी चलाई गई थी। वही अठारह सौ बावन में पहली बार डाक टिकट जारी हुआ तथा महारानी विक्टोरिया के चित्र वाला डाक टिकट सर्वप्रथम अठारह सौ चौवन में जारी किया गया था। आगे देख लेते हैं, दिया गया किस पेशवा को पेशवा के इतिहास में नाना साहेब की तरह जाना जाता है। तो यह जो नाना साहेब की तरह जो जाना जाता है बालाजी बाजीराव को जाना जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, दिया गया गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ था। बताना आपको कि गदर पार्टी का मुख्यालय कहाँ था। तो इसका मुख्यालय जो होता है सैन फ्रांसिस्को था। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि गदर पार्टी का गठन कब हुआ था? तो गठन इसका 1913 में हुआ था, जो कि लाला हरदयाल ने सैन फ्रांसिस्को यूएसए में किए थे। आगे देख लेते हैं, दिया गया है खट्टे फल के लिए कौन से प्रदेश अधिक विख्यात है। तो खट्टे फल के लिए सबसे विख्यात जो हो जाएगा यह भूमध्य सागर वन हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि खट्टे फल जो होता है वही क्वेश्चन पूछ दे इसमें कौन सी विटामिन पाई जाती है, तो इसमें विटामिन सी पाया जाता है, जो कि इसके किस नाम, इसका रासायनिक नाम क्या होता है, तो इसका रासायनिक नाम जो होता है एस्कॉर्बिक एसिड होता है। आगे देख लेते हैं, दिया गया कि एनू जनजाति कहाँ पाई जाती है। बताना आपको कि एनू जनजाति जो है वह कहाँ पाई जाती है, तो यह जो पाई जाती है जापान में पाई जाती है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा।
आगे देख लेते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया, दिल्ली के पुराने किले के अंदर किसने किला ए कुहना नामक मस्जिद का निर्माण करवाया था? बताना आपको कि दिल्ली के पुराने किले के अंदर किसने किला ए कुहना नामक मस्जिद का निर्माण करवाया था? यह जो निर्माण करवाए थे शेर शाह ने करवाए थे। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन दिया गया कि अभिनव भारत नामक अंग्रेज विरोधी संगठन की स्थापना की थी। यह जो स्थापना किए थे यह बी आर सावरकर ने किए थे। इसका जो आंसर जाएगा D number, sorry B number हो जाएगा। जो वही क्वेश्चन पूछ दे कि अभिनव भारत की स्थापना कब हुआ था, तो अभिनव भारत की स्थापना जो था 1904 में हुआ था। आगे देख लेते हैं जो कि दिया गया भारत गणराज्य में वित्तीय आपातकाल स्थिति डैश द्वारा घोषित की जा सकती है। तो यह जो घोषित किया जाता है वह राष्ट्रपति द्वारा घोषित किया जाता है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। भारत में तीन प्रकार की आपातकाल की घोषणा किया गया, वह कौन कौन सा है? तो एक है अनुच्छेद तीन सौ बावन है, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन है और अनुच्छेद तीन सौ साठ है। तीन सौ बावन के तहत क्या होता है? तो तीन सौ बावन के तहत अधीन राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं। वही तीन सौ छप्पन के तहत क्या होता है? तो राज्य में राष्ट्रपति शासन जो लागू होता है वो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत होता है। वही वित्तीय आपातकाल जो होता है अनुच्छेद 360 के तहत होता है। तो अब ये जो कौन लागू कर सकते हैं? तो राष्ट्रपति कर सकते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। अगला देख लेते हैं जो कि दिया गया पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को प्रस्तावित किसने किया था? तो यह जो प्रस्तावित किए थे यह किए थे ए जी टांसले ने। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। जैव और अजैव संगठन को मिलाकर पारिस्थितिकी तंत्र की संरचना होती है जो कि इकोलॉजी में पर्यावरण का अध्ययन किया जाता है। यही क्वेश्चन पूछ दे पर्यावरण हित से संबंधित चिन्ह क्या होता है? तो यह जो होता है इको मार्क होता है। याद रखिएगा, आज इतना ही रखते हैं। इसका पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। और अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और बगल में बेल आइकन है जिसको जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। और वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इससे फ़ायदा पहुँचे। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।